आज ओम का खाने का मन हो रहा था Muffins, तो मैंने सोचा घर पे ही टेस्टी से Muffins बना लेते हैं, तो मैं उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए, इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे 3/4 cup maida, उसमें डालेंगे half tablespoon baking soda and थोड़ा सा नमक। उसको सी छान लेंगे और इसको एक बार और छान लेंगे तो बहुत सही अच्छा सा फ्लफीनेस आ जाती है, क्योंकि इसमें एयर फिल हो जाती है। उसके बाद हम दूसरे बाउल में लेंगे 1/3 cup of sugar powder, उसमें ऐड करेंगे कोई भी ऑयल जिसमें फ्रेगनेंस नहीं होती है, हम सरसों ऑयल वगैरह नहीं ऐड करेंगे। और इसमें फिर थोड़ा सा डालेंगे Vanilla essence. उसके बाद वाटर डाल के इसको मिक्स कर लेंगे जब तक सारी शुगर डिज़ोल्व हो जाती है। फिर इसको भी हम साइड में रख देंगे और थर्ड कप में हम, हम लेंगे 1/4 cup दही, थोड़ा गाढ़ा लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और उसमें डालेंगे लेमन जूस या vinegar हाफ टेबल स्पून और 1/4 table spoon baking soda. और जैसे ही इसको मिक्स करेंगे ना, इसमें रिएक्शन हो जाएगा और एकदम से फ्लफ़ी हो जाएगा। अब जितने भी हमारे लिक्विड वाले दोनों बोल्स थे उनको एक में कर लेंगे और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ओवर बीट मत करना, बस इतना मिक्स कर लेना कि हाँ गांठें वगैरह ना रह जाएँ कुछ। अब इसके बाद हम इसको डाल देंगे जो हमारे ड्राई Ingredients थे उस वाले बोल में, और इन सबको भी मिक्स कर लेंगे। और इसको भी ना ओवर मिक्स नहीं करना है हमें, सिर्फ गांठें जो ना पड़े उतना मिक्स करना है। देखिए अभी ये थोड़ा थिक हो गया तो इसमें हम ग्रेजुअली थोड़ा सा मिल्क ऐड कर लेंगे। तो इसमें ना हमें ओवर बीटिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। देखिए इतना स्मूथ बनाना है, ऐसे रिबन वाली फ्लोई कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और एक बार ना आप इस तरीके से Muffins के बना के देखिए, गारंटी लग रही है बहुत अच्छे और बहुत फ्लफ़ी बनेंगे। बाकी यूट्यूब पे तो आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के देखिए। और इसमें आपको कोई भी अपनी फिलिंग्स डाल सकते हो, tutti fruityy है तो वो डाल दीजिए, चॉकलेट चिप्स है तो वो डाल दीजिए, इसमें वॉलनट भी बहुत अच्छे लगते हैं, वॉलनट भी ऐड कर सकते हो। तो इनको हम cooker में भी बना सकते हैं और Oven में भी बना सकते हैं। अभी मैं Oven बना रही हूँ, तो cooker में आपको क्या करना है, इनको फिल करके preheated cooker में आपको 20 मिनट्स तक medium flame पर करना है। हाई फ्लेम नहीं होनी चाहिए, थोड़ा मीडियम ही होनी चाहिए। तो 20 मिनट पे एक बार हम उसको हटा के देख लेंगे कि वो अंदर से पक गया या नहीं पक गया। वही उसमें नाइफ़ डाल के देखेंगे, अगर वो चिपका चिपका निकलेगा तो वो उसका मतलब नहीं पका है, तो हमें 2-4 मिनट के लिए और पकाने पड़ेंगे। और अभी Oven में मैंने रखा है, preheated oven में 180 डिग्री पे रखे थे मैंने, तो 20 मिनट्स में मेरे बिल्कुल रेडी हो गए। देखिए नाइफ़ बिल्कुल क्लीन निकल रहा है और मेरा कटोरी वाला भी केक बहुत अच्छा बना है, बहुत सॉफ्ट और बहुत फ्लफ़ी थे ये। तो अब मैं ये देखिए, अब मैं इनको डीमोल्ड करके दिखाती हूँ कि कितने स्पॉन्जी और कितने अच्छे बने हुए हैं ये। इनका स्पॉन्ज ना एकदम मार्केट वाले से भी बहुत अच्छा बना है और बिना एग के हैं ये, तो सबसे अच्छी बात है। बेबी तो जैसे ही स्कूल से आया वो उसने 3-4 खा लिए। मैंने कहा कि चलो कोई बात नहीं, घर के ही बने हैं, खा ले, खा लेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। और मैं आपका कटोरी वाला भी डीमोल्ड करके दिखाती हूँ, देखिए कितना अच्छा है। ये थोड़ा ना ऊपर से टॉप इसका टेढ़ा हो गया है, क्योंकि जब हम ना एकदम से टेम्परेचर चेंज होता है तो मेरा टेम्परेचर थोड़ा हाई था उस टाइम पे, जब मैंने इसे डाले थे तो एकदम से डोम बन गया। अगर आपका टेम्परेचर बिल्कुल परफेक्ट होगा, अब उसे 175 के आसपास रखेंगे तो ज़्यादा बेटर है। देखिए कितना सॉफ्ट बना है। और ऐसे ही वीडियोस के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.